आप सभी लोगों का learn typing पर स्वागत है। जैसा कि आपको पता होगा CHSL की डेट आ चुकी है और आपका जो typing test होने वाला है वह है तीन नवंबर को। इस वीडियो में हम देखेंगे कि typing करते समय तीन सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि एरर कैसे कैलकुलेट करेंगे। दूसरा ये देखेंगे कि सबसे बड़ी mistake क्या है, जब हम typing करते हैं तो कौन सी गलती सबसे बड़ी है जिसको हम ना करें। तीसरा जो सबके मन में कंफ्यूजन रहता है, सबसे बड़ा कंफ्यूजन है कि 35 वर्ड पर मिनट जो है वह आपकी net speed है या वह आपकी gross speed है। तो इस वीडियो में हम ये तीन पॉइंट डिस्कस करेंगे। सबसे पहला point, how to calculate errors. SSC जो एरर कैलकुलेट करता है वह दो बेस पे, एक फुल mistake होती है और एक क्या होती है, हाफ mistake. सबसे पहले फुल mistake देखते हैं। फुल mistake में क्या होगा, कोई वर्ड आप छोड़ देंगे, ओमिशन कर देंगे उसका, दूसरा सब्सटीट्यूशन कर देंगे दूसरे वर्ड से, तीसरा एडिशन, कुछ नया जोड़ देंगे कोई वर्ड। यह वर्ड की गलती है। मान लीजिए कोई सेंटेंस है, Indian government is working hard, इसमें क्या किया आपने, ओमिशन पहले अगर कर दिया तो क्या किया, गवर्नमेंट मान लीजिए आपने छोड़ दिया तो क्या लिख दिया, इंडियन इज वर्किंग हार्ड, तो ये आपका दस स्ट्रोक जो है ये आपका चला गया, तो दस स्ट्रोक की गलती हो गई। दूसरा सब्सटीट्यूशन, इसमें क्या है, इज के बजाय हमने टू से रिप्लेस कर दिया, तो आपका दो स्ट्रोक का इज था तो दो स्ट्रोक की गलती हो गई। एडिशन में क्या किया हमने, इज के अलावा द एक्स्ट्रा डाल दिया, तो द हमने तीन स्ट्रोक डाले तो तीन स्ट्रोक की गलती ये हो गई। फुल फुल mistake में यही होता है, यह एक वर्ड की गलती होती है, इसमें आपके पूरे स्ट्रोक चले जाते हैं। इसके बाद देखिए आता है हाफ mistake. हाफ mistake में क्या होता है कि जो वर्ड्स होंगे उसके आधे वर्ड्स में जितने स्ट्रोक होंगे उसके आधे स्ट्रोक के बराबर गलती होगी। जैसे स्पेसिंग एरर पहला इसका फॉर्म है, इसमें क्या करेंगे हम, स्पेस या तो भूल जाएंगे या तो एक्स्ट्रा ऐड कर देंगे। इंडियन गवर्नमेंट में देखिए यहाँ पे क्या हुआ, हमने स्पेस छोड़ दिया तो गवर्नमेंट का ये दस और पाँच, दस छः सोलह, सोलह एक सत्रह बीच का स्पेस, तो ये सत्रह, सत्रह का आधा चला गया, साढ़े आठ स्ट्रोक की गलती हो गई। ऐसे नीचे हमने एक्स्ट्रा स्पेस डाल दिया, फिर भी इसमें भी क्या हो जाएगी, साढ़े आठ स्ट्रोक की गलती हो गई। तो स्पेसिंग एरर सबसे खतरनाक है, इससे आप बचिए, थोड़ी सी गलती से गया। अगली हाफ mistake क्या है, रॉन्ग कैपिटलाइजेशन।
इसमें आप स्मॉल के बजाय कैपिटल लेटर कर देंगे या कैपिटल लेटर है उसके बजाय क्या कर देते हैं, स्मॉल लेटर। यहाँ पे जैसे हमने क्या किया, इंडियन में स्मॉल आई कर दिया, तो इंडियन का जो छः स्ट्रोक था उस उसकी आधी चली गई गलती, मतलब तीन स्ट्रोक कट गया। नीचे हमने क्या किया, इज स्मॉल में था कैपिटल कर दिया, तो दो का आधा एक स्ट्रोक गलत हो गया। आगे क्या आता है हाफ मिस्टेक में, आप repetition, addition, transposition, omission, substitution ये कर देंगे लेटर्स का। रिपीटिशन में क्या करेंगे, कोई लेटर आपने रिपीट कर दिया, डबल ए कर दिया, तो जो ओरिजिनल वर्ड था इसमें गलती क्या है, ओरिजिनल वर्ड मतलब इंडियन में छः स्ट्रोक हैं, इसकी आधी गलती होगी, मतलब तीन स्ट्रोक कटेगा, आप कहीं भी गलती करते हैं इंडियन में तो। रिपीटिशन में हमने डबल ए किया गलती। एडिशन में क्यू एक्स्ट्रा ऐड कर दिया, देखिए ए क्यू एन कर दिया, तीन स्ट्रोक गया। ट्रांसपोजिशन में आई ए कर दिया, आई ए की जगह पे ए आई गया। ओमिशन एक वर्ड छोड़ दिया, एन छोड़ दिया, गया। सब्सटीट्यूट सब्सटीट्यूशन आई एन था, हमने यम डाल दिया एन के जगह पे, ये भी चला गया। तो ये हाफ मिस्टेक के अंदर आता है, तो ये थोड़ा बहुत चल जाता है। अगला सबसे बड़ा question, what is the biggest mistake. देखिए जैसा कि आपने देखा स्पेसिंग एरर क्या है, आप थोड़ा सा स्पेस मिस किए, दो वर्ड का आधा उड़ गया, इससे तो बचना ही है। रॉन्ग कैपिटलाइजेशन, स्मॉल के बजाय कैपिटल कर दिया, कैपिटल के बजाय स्मॉल गया। इसके लिए आप क्या करिए, इसको भी सुधार करिए, ये दोनों चीज़ें सुधारिए। सबसे बड़ी गलती है, सबसे बड़ी नहीं मतलब काफ़ी बड़ी गलती है, सबसे बड़ी भी बताएंगे। सबसे बड़ी गलती क्या है, इंटर बटन। अगर आपने गलती से भी इंटर बटन प्रेस किया तो हो गया काम तमाम। वो पूरा लाइन का जितना होगा उतना स्पेस एक्स्ट्रा वो काउंट कर लेगा और स्पेस आपका होता है फिक्स। तो इस वजह से भूल के भी इंटर बटन कभी मत प्रेस करिए, क्योंकि एक ही पैसेज आ रहा है ऑनलाइन Typing में और वही बिना इंटर बटन दबाए हुए प्रेस करना है, आपको टाइप करते जाना है बिना इंटर प्रेस किए हुए। तो सबसे बड़ी गलती क्या है, इंटर बटन कभी इस्तेमाल मत करिए और स्पेसिंग पे सुधार कर लीजिए। अभी समय है जो पाँच सात दिन का, उसके लिए आप स्पेसिंग पे सुधार कर लीजिए। रॉन्ग कैपिटलाइजेशन हो रहा है, थोड़ा रुक के शिफ्ट के साथ दबा के रुक जाइए, सुधर जाएगा।
अब आते हैं सबसे बड़ा कंफ्यूजन। सबके मन में ये डाउट है कि 35 वर्ड पर मिनट जो है ये ग्रास स्पीड है या net speed, ऐसा तो कहीं बोला ही नहीं गया है। और जितने यूट्यूब चैनल वाले हैं सब बता रहे हैं कि 35 वर्ड पर मिनट जो है net speed है आपकी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये 35 वर्ड पर मिनट आपकी ग्रास स्पीड है, मतलब नेट अगर आपकी 30 रहेगी तब भी आप सेलेक्ट हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपको 1750 की स्ट्रोक टाइप करना होता है। अगर आप मात्र 1750 स्ट्रोक टाइप करते हैं कोई दिक्कत नहीं है। आपका क्या होगा, हाँ 1750 वर्ड में गलती भी तो होगी। अगर आपके पैसेज में ही 1750 वर्ड है तो बताइए, 1750 स्ट्रोक है तो ये बताइए जो आप गलती करेंगे उसको अगर निकाल देंगे तो फिर 35 वर्ड पर मिनट आएगा कैसे? तो ये कन्फ्यूजन दिमाग से निकाल दीजिए। यह आपकी ग्रास स्पीड है। एरर कितना अलाउड है जो पिछली बार का था 7% जनरल के लिए, बाकी कैटेगरी के लिए 10%। तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। किसी का अगर 25 वर्ड पर मिनट भी अब भी है तब भी वह थोड़ा मेहनत करे, लगातार दिन रात एक कर दे, तब भी उसका 35 वर्ड पर मिनट बन जाएगा। तो इसी के साथ बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से तैयारी करिए। अगली वीडियो में हम बाकी जो आपके कन्फ्यूजन्स रहेंगे उस पे वीडियो बनाएंगे। तो thanks for watching, typing करते रहिए, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद।